नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूँ आपके साथ स्वाति सिंह। बीजेपी की बढ़ती टेंशन अब साफ तौर पर नजर आने लगी है। क्या नेताओं को एकजुट कर पाएगी बीजेपी? क्या खुश रख पाएगी बीजेपी? या बीजेपी फिर कांग्रेस की तरह टेंशन में आ जाएगी? अब यह सवाल खड़ा हो रहा है। आपको बता दें कि कर्नाटक में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव के लिए नई दिल्ली में संसदीय बोर्ड की बैठक के तुरंत बाद बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों की पहली सूची की घोषणा कर दी। इसके बाद अब अपने बीजेपी भीतर संबंधित कलह से बचने के लिए उपाय खोज रही है। साथ ही पार्टी में उत्पन्न होने वाली किसी भी चिंता को दूर करने के लिए सावधानी बरत रही है। जी हां, विधानसभा में चुनाव में करीब एक महीने का समय बचा है और बीजेपी यह सुनिश्चित करना चाहती है कि पार्टी के भीतर कोई कलह ना हो। नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख 20 अप्रैल है और चुनाव 10 मई को होना है। 13 मई को चुनाव के नतीजे घोषित किए जाएँगे। पार्टी टिकट के लिए इच्छुक उम्मीदवारों की बड़ी संख्या होती है। सब चाहते हैं कि हम उम्मीदवार बने, लेकिन इसको लेके बीजेपी में क्या खेल होता है वो देखना अभी बाकी है। इसको देखते हुए जो लोग पार्टी नहीं छोड़ पाते वे पार्टी नेतृत्व या टिकट हासिल करने वाले उम्मीदवार से अपमानित और नाखुश महसूस करते हैं। ऐसे में संभावित रूप से पार्टी कार्यकर्ताओं और नेताओं के बीच मनमुटाव भी हो सकता है। इसी कलह से बीजेपी हर कीमत पर बचना चाहती है। किसी भी संभावित कलह को शांत करने के लिए बीजेपी ने पहले ही एक योजना तैयार कर ली। एक बीजेपी नेता ने बताया कि कुछ सर्वोच्च क्षेत्रों में कार्यकर्ता मौजूद विधायक से असंतुष्ट हो सकते हैं, जिन्हें फिर से मैदान में उतारा जा सकता है और अन्य में वे नए चयन से नाखुश हो सकते हैं। पार्टी ने कार्यकर्ताओं और नेताओं के बीच संघर्ष को सुलझाने के लिए हर बूथ स्तर पर टीमों की स्थापना की। यदि जमीनी स्तर पर स्थिति को संभाला जा सकता है तो स्थायी नेता इसे संभालेंगे और यदि ऐसा नहीं होता तो उच्च पद के नेता आगे आएँगे। कार्यकर्ताओं से मिलने और पार्टी के भीतर एकता का महत्व पर जोर देने के लिए बीजेपी एक विशेष अभियान भी आयोजित कर रही है। इन सक्रिय कदमों को उठाकर पार्टी को उम्मीद है कि सभी कार्यकर्ता और नेता एक ही पृष्ठ रहेंगे, जिससे एक सफल चुनाव होगा। बता दें कि कर्नाटक में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने उम्मीदवार की पहली सूची जारी कर दी। इसमें पार्टी ने 189 उम्मीदवारों का नाम लिया और 72 नए चेहरे मैदान में उतरते नजर आएँगे। ऐसे में बीजेपी कैसे अपने पार्टी की कमान को संभालती है और अपने तमाम नेताओं को किस तरीके से एक खुशी का माहौल देती है, जो कि पार्टी से बाहर उनकी बातें ना जाएँ और पार्टी पे कोई असर ना पड़े। चुनाव से रिलेटेड हर एक खबर के लिए, हर एक अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।